नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं डॉक्टर सोनवीर सिंह, राजकीय पॉलिटेक्निक जानसठ मुजफ्फरनगर से आज के सेशन में आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के सेशन में हम सिविल इंजीनियरिंग के सेकंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर और सेकंड सिक्स सेमेस्टर के लिए उनके syllabus पर, पाठ्यक्रम पर चर्चा करेंगे कि उनको आने वाले सेमेस्टर में, जो इस समय सम सेमेस्टर चलेगा, उसमें कौन-कौन से विषय पढ़ने होंगे, उस पर हम डिटेल में चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको विदित है कि सभी स्टूडेंट जो है अब नेक्स्ट सेमेस्टर में आ, उनकी सेशन स्टार्ट हो गया है। उनके एक जो और सेमेस्टर की परीक्षाएँ वो मार्च में प्रस्तावित हैं, इलेक्शन के बाद, चुनाव के बाद। तो आज के इस सेशन में हम देखेंगे कि सिविल इंजीनियरिंग के सेकंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर के बच्चे अब आने वाले सेमेस्टर में कौन-कौन से विषय पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम सेकंड सेमेस्टर की तरफ चलते हैं। सिविल इंजीनियरिंग प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश का जो बोर्ड है उसमें दो ब्रांचेज सिविल इंजीनियरिंग में है, जिसमें एक सिविल इंजीनियरिंग है जिसका कोड 322 है। दूसरी जो ब्रांच है वो civil engineering environmental pollution and control के नाम से है, जिसे हम सिविल इंजीनियरिंग ईपीसी बोलते हैं शॉर्ट में, जिसका कोड 323 है। तो इन दोनों ब्रांच के स्टूडेंट्स को आने वाले अब इस सम सेमेस्टर में सेकेंड सेमेस्टर के छात्रों को कौन-कौन से विषय पढ़ने होंगे और उन विषय का कैसे मूल्यांकन होगा, कौन सा विषय कितने नंबर का होगा, ये सब आपको आज के इस वीडियो में पता लगेगा। जो भी स्टूडेंट आज चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं उनसे निवेदन है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बने बेल आइकन्स को क्लिक कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट्स और नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं सेकेंड सेमेस्टर की। सेकेंड सेमेस्टर के सिविल इंजीनियरिंग में अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो सब्जेक्ट होगा वो आपका होगा applied mathematics second. Then second जो सब्जेक्ट आप पढ़ेंगे सेकंड सेमेस्टर में वो कंप्यूटर एडेड ड्राइंग होगा, कैड जिसे बोलते हैं। तीसरा सब्जेक्ट होगा अप्लाइड मैकेनिक्स। चौथा सब्जेक्ट होगा basics of mechanical and electrical engineering. Fifth subject होगा basics of information technology and six subject होगा जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस सेकंड। और उसके बाद जो एक्टिविटीज में है उसमें स्टूडेंट सेंटर्ड एक्टिविटीज एससीए के नाम से एक एक्टिविटी का सब्जेक्ट रहेगा। उसके बाद सेकंड सेमेस्टर के इवैल्यूएशन की बात करें कि इसका मूल्यांकन किस प्रकार से होगा, तो जो आपका अप्लाइड मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट है उसमें पाँच लेक्चर होंगे वीक में, 20 नंबर का इसका इंटरनल असेसमेंट होगा और 50 नंबर का इसका एक्सटर्नल होगा, जो थ्योरी का एग्जाम होगा ढाई घंटे का, बोर्ड के द्वारा लिया जाएगा। तो टोटल इसका जो वैल्यूएशन है वो 70 नंबर का है।
दूसरा जो सब्जेक्ट है वो कंप्यूटर एडेड ड्राइंग की अगर बात करें तो ये आठ लेक्चर इसके वीक में होंगे, ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है और इसमें जो प्रैक्टिकल के मार्क्स इंटरनल असेसमेंट में वो 40 नंबर होगा। इसका कैड का कोई भी थ्योरी का एग्जाम नहीं होता है, ध्यान रखें इस चीज का। इसमें केवल प्रैक्टिकल होगा जिसका 40 नंबर का इंटरनल होगा और 60 मार्क्स का एक्सटर्नल होगा। इसका थ्योरी का कोई भी एक्सटर्नल एग्जाम नहीं होगा। तो ये टोटल 100 नंबर का होगा। अप्लाइड मैकेनिक्स की बात करें तो वीक में पाँच लेक्चर होंगे, दो लैब होंगी इसकी और इसका असेसमेंट 20 का इसका थ्योरी होगा और 10 नंबर का इसका प्रैक्टिकल होगा। तो टोटल 30 नंबर का इंटरनल असेसमेंट होगा। एक्सटर्नल असेसमेंट की बात करें जो बोर्ड के द्वारा लिया जाएगा तो 50 नंबर का थ्योरी का एग्जाम होगा जो ढाई घंटे का होगा और 20 नंबर का प्रैक्टिकल होगा। टोटल 70 नंबर का एक्सटर्नल असेसमेंट होगा। टोटल इंटरनल और एक्सटर्नल मिला के ये 100 नंबर का होगा। फोर्थ जो सब्जेक्ट है basics of mechanical and electrical engineering की बात करें तो छह लेक्चर इसके वीक में होंगे, दो लैब्स होंगी, दो लेक्चर की, और टोटल ये 20 नंबर का इसका थ्योरी होगा, 10 नंबर का प्रैक्टिकल, टोटल 30 नंबर का इंटरनल असेसमेंट होगा। एक्सटर्नल की बात करें तो 50 नंबर का थ्योरी का ढाई घंटे का पेपर होगा, 20 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा और टोटल आपका 70 नंबर का एक्सटर्नल होगा और कुल मिला के ये 100 नंबर का होगा। इसी तरह से आ, जो फिफ्थ सब्जेक्ट है बेसिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इसमें केवल लैब्स होगी, इसमें कोई थ्योरी का प्रैक्टिकल नहीं होगा, लेक्चर नहीं होगा, इसीलिए इसका जो इंटरनल असेसमेंट है उसमें केवल प्रैक्टिकल के नंबर होंगे और इसका आपको एक्सटर्नल का कोई एग्जाम नहीं देना थ्योरी का, केवल आपको प्रैक्टिकल का एग्जाम एक्सटर्नल में देना होगा जो सिक्सटी मार्क्स का होगा। इस तरह से ये हंड्रेड मार्क्स का होगा। सिक्स जो है वो जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस सेकंड है, ये भी लैब है, इसका लैब का असेसमेंट चालीस नंबर का होगा इंटरनल असेसमेंट और साठ नंबर का एक्सटर्नल होगा, टोटल सौ नंबर का होगा। स्टूडेंट सेंटर एक्टिविटीज में छह लेक्चर होंगे वीक में, जिसमें डिफरेंट टाइप की एक्टिविटीज के मार्क्स होंगे। ये इंटरनल असेसमेंट होता है इसमें केवल और तीस नंबर का होगा। ये नंबर आपको कैसे मिलेंगे इसका भी हम आने वाले इसी वीडियो में भी चर्चा करेंगे। तो टोटल आपका जो असेसमेंट है फर्स्ट ईयर का, सॉरी फर्स्ट ईयर के सेकंड सेमेस्टर का, वो 230 नंबर का इंटरनल है और 370 नंबर का एक्सटर्नल है। इस तरह से आपका टोटल 600 नंबर का बनता है। अब हम फोर्थ सेमेस्टर पर आते हैं। फोर्थ सेमेस्टर वाले बच्चों को क्या क्या पढ़ना होगा, तो फोर्थ सेमेस्टर में बच्चों को कम्युनिकेशन स्किल सेकंड पहला सब्जेक्ट होगा, दूसरा होगा हाईवे इंजीनियरिंग, तीसरा जो सब्जेक्ट होगा वो इरिगेशन इंजीनियरिंग, चौथा जो सब्जेक्ट होगा वो सर्वेइंग फर्स्ट, पांचवा सब्जेक्ट होगा reinforced concrete sorry re reinforced cement concrete structure, जिसे आरसीसी स्ट्रक्चर बोलते हैं। और इसी में जो सिक्स सब्जेक्ट होगा वो एनर्जी कंजर्वेशन होगा। एनर्जी कंजर्वेशन के लिए बता दूं कि आपको मेरे चैनल पर ऑलरेडी एनर्जी कंजर्वेशन की पूरी लेक्चर सीरीज अवेलेबल है। एनर्जी कंजर्वेशन का कंप्लीट syllabus आपको आ, मेरे चैनल पर, जो कि doctor Sonveer Singh creative science and technology के नाम से है, इस चैनल पर एनर्जी कंजर्वेशन की प्लेलिस्ट में आपको सारे वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। तो आपको इस चैप्टर की तरफ, इस विषय की तरफ से ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है।
सेवेंथ जो चैप्टर होगा आपका, सेवेंथ जो सब्जेक्ट होगा वो आरसीसी ड्राइंग का होगा और उसके बाद लास्ट जो एक्टिविटी का सब्जेक्ट है वो स्टूडेंट सेंटर्ड एक्टिविटी एससी है। तो ये आपके फोर्थ सेमेस्टर के विषय के, फोर्थ सेमेस्टर के विषय होंगे। इनका जो इवेल्युएशन अगर हम देखें तो इवेल्युएशन में इनका पहला कम्युनिकेशन स्किल्स है, चार लेक्चर दो लैब होंगी, बीस नंबर का इंटरनल थ्योरी और दस नंबर का प्रैक्टिकल, टोटल तीस नंबर का। एक्सटर्नल थ्योरी और प्रैक्टिकल पचास और बीस का टोटल सेवेंटी का, तो टोटल कुल मिला के इंटरनल और एक्सटर्नल मिलाकर हंड्रेड मार्क्स का हुआ। इसी तरह से हाईवे इंजीनियरिंग की बात करें तो सिक्स मार्क्स के सिक्स लेक्चर होंगे, दो प्रैक्टिकल के लेक्चर होंगे वीक में, बीस नंबर का इंटरनल थ्योरी होगा, दस नंबर का इंटरनल प्रैक्टिकल होगा, टोटल इंटरनल असेसमेंट तीस नंबर का होगा। एक्सटर्नल असेसमेंट की बात करें तो पचास नंबर का थ्योरी और बीस नंबर का प्रैक्टिकल, टोटल सत्तर नंबर का और ओवरऑल इंटरनल प्लस एक्सटर्नल मिला के हंड्रेड नंबर का हो जाता है। इरिगेशन इंजीनियरिंग की बात करें तो पाँच लेक्चर होंगे वीक में, ट्वेंटी का थ्योरी होगा, लैब प्रैक्टिकल इसमें इरिगेशन इंजीनियरिंग में नहीं होता, केवल लेक्चर होता है, इसलिए इसमें थ्योरी का बीस नंबर और थ्योरी का एग्जाम का पचास नंबर, तो टोटल इसका सेवेंटी मार्क्स का हुआ। सर्वेइंग फर्स्ट की बात करें तो सर्वेइंग फर्स्ट में चार लेक्चर और आठ प्रैक्टिकल होंगे। इस तरह से इसका इंटरनल असेसमेंट बीस नंबर और दस नंबर तीस का हुआ टोटल, और एक्सटर्नल में पचास नंबर का थ्योरी का एग्जाम ढाई घंटे का और बीस नंबर की लैब, टोटल सत्तर नंबर का होगा। इसी तरह से फिफ्थ सब्जेक्ट जो होगा reinforce cement concrete structure RCC structure, तो छह लेक्चर होंगे इसके और बीस नंबर का इसका थ्योरी का होगा, प्रैक्टिकल इसमें होता नहीं है, और पचास नंबर का इसमें थ्योरी का एग्जाम होगा, टोटल ये सत्तर नंबर का है। एनर्जी कंजर्वेशन की बात करें तो तीन नंबर का इसमें तीन लेक्चर होंगे, दो लैब होंगी, बीस नंबर का इसका इंटरनल असेसमेंट थ्योरी का है, दस नंबर प्रैक्टिकल का, टोटल तीस नंबर का होगा ये, और पचास और बीस का इसका एक्सटर्नल है, तो इस तरह से हंड्रेड मार्क्स का होगा। तो आरसी एनर्जी कंजर्वेशन के लिए लेबोरेटरी भी के भी प्रैक्टिकल्स भी ऑलरेडी हमने समझाए हुए हैं वीडियो के माध्यम से, तो आप उन्हें भी देखकर एनर्जी कंजर्वेशन लैब भी आसानी से कर सकते हैं। सेवन जो सब्जेक्ट है आपका आरसीसी ड्राइंग है, इसमें केवल लैब होता है, प्रैक्टिकल नहीं होता, सॉरी लैब होता है मतलब लेक्चर नहीं होता है, तो इसका इंटरनल असेसमेंट में प्रैक्टिकल का मार्क्स होगा बीस नंबर और पचास नंबर का इसका थ्योरी का एग्जाम होगा, तो ये टोटल इसमें सेवेंटी मार्क्स का होगा। फाइन। उसके बाद आ, बात करें हम स्टूडेंट सेंटर एक्टिविटी की, तो ये तीस नंबर का होगा, तीस नंबर का इंटरनल असेसमेंट होगा इसका, और इस तरह से टोटल बात करें तो तीन सौ पचास नंबर का इनका इंटरनल असेसमेंट होगा और चार सौ तीस नंबर का एक्सटर्नल असेसमेंट होगा, और ओवरऑल मार्क्स जो होंगे वो छह सौ चालीस नंबर के होंगे।
अब हम आते हैं सिक्स सेमेस्टर पर। तो सिक्स सेमेस्टर से पहले फोर्थ सेमेस्टर में जो स्टूडेंट सेंटर एक्टिविटीज है उसकी अगर हम बात करें तो student centre activities will comprises of co curricular activities. इसमें जितनी भी को क्यूरिकुलर एक्टिविटीज हैं वो कंसीडर की जाती हैं, जैसे extension lecture, self study, games, hobby, clubs, photography, ये सब seminar, contest, educational fields, visits, NCC, NSS, cultural activities, disaster management and safety, different तरह की एक्टिविटीज <clears throat> इसमें आती हैं। वो डिपेंड करता है जो भी फैकल्टीज और जो टीचर्स आपको पढ़ाएँगे एस सी ए में कराएँगे एक्टिविटीज, वो उन पर डिपेंड करता है किस तरह की एक्टिविटीज कराएँ। ये डिफरेंट कुछ एक्टिविटीज इसमें से यहाँ दे रखी हैं। इसके साथ साथ फोर्थ सेमेस्टर को कंप्लीट करने के बाद आपको चार वीक की एक इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग भी करनी पड़ेगी, जो कि फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम के बाद आप करोगे, और इसका इवेल्युएशन जो होगा इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का वो फिफ्थ सेमेस्टर में होगा। ठीक है, तो एक इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग भी आपको करनी होगी एग्जाम के बाद। अब हम सिक्स सेमेस्टर पर आते हैं, तो सिक्स सेमेस्टर में सबसे पहला जो है वो एक सर्वेइंग कैंप होगा आपका, सर्वे कैंप। उसके बाद सब्जेक्ट की बात करें तो क्वांटिटी सर्वेइंग एंड वैल्यूएशन पहला सब्जेक्ट है। दूसरे की बात करें construction management, accounts and entrepreneurship development, ये दूसरा सब्जेक्ट है। तीसरे की बात करें डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर, ये तीसरा सब्जेक्ट है। और फोर्थ सब्जेक्ट की बात करें तो steel structure drawing, steel structure drawing ये फोर्थ सब्जेक्ट है, फोर्थ सब्जेक्ट है। और इसी के साथ अगर हम फिफ्थ सब्जेक्ट की बात करें तो software application in civil engineering ये फिफ्थ सब्जेक्ट है सिक्स सेमेस्टर में। और सिक्स पॉइंट सिक्स जो सब्जेक्ट है वो छठवां सब्जेक्ट एक इलेक्टिव है। इलेक्टिव में आपके पास दो हैं, जिसमें six point six point one repair and maintenance of building और दूसरा है प्लम्बिंग सर्विसेज। ठीक है, ये दो, और तीसरा जो है वो एनालिसिस ऑफ स्ट्रक्चर। इस तरह से तीन यहाँ पर आपको आ, आ, इलेक्टिव मिल रहे हैं, इनमें से कोई एक इलेक्टिव आपको चूज करना होगा। इसके बाद 6.6 में जाएँ तो एनवायरमेंटल मैनेजमेंट, ये 6.6 जो सब्जेक्ट है वो एनवायरमेंटल मैनेजमेंट, ये छठवां सब्जेक्ट, ये केवल एनवायरमेंटल एंड पॉल्यूशन कंट्रोल वाली ब्रांच को ही पढ़ना है, छठवां सब्जेक्ट ये वाला। और 6.7 में प्रोजेक्ट वर्क है। तो 6.6 केवल एनवायरमेंटल एंड पॉल्यूशन कंट्रोल वालों के लिए है और 6.7 में जो है वो आपका प्रोजेक्ट वर्क है। उसके बाद लास्ट जो है वो स्टूडेंट सेंटर्ड एक्टिविटीज है, जिसमें डिफरेंट तरह की एक्टिविटीज कराई जाएँगी। एक बार इसका इवेल्युएशन देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो सर्वेइंग कैंप होगा आपका, क्योंकि आपने सर्वे कैंप के जो मार्क्स हैं वो 40 नंबर का इसका प्रैक्टिकल है, वो मार्क्स होंगे, 60 नंबर का एक्सटर्नल है, टोटल 100 नंबर का आपका सर्वेइंग कैंप का मार्क्स है।
Quality surveying and valuation में सिक्स सिक्स लेक्चर का ये लोड है। सिक्स लेक्चर होंगे वीक में, बीस नंबर का थ्योरी का होगा, पचास नंबर का इसका एक्सटर्नल होगा, टोटल सत्तर नंबर का है। Constructional management account and entrepreneurship development में पाँच लेक्चर होंगे वीक में, बीस नंबर का थ्योरी का, इसमें कोई प्रैक्टिकल नहीं होगा, पचास नंबर का एक्सटर्नल होगा, टोटल सत्तर का है। डिज़ाइन ऑफ़ स्टील स्ट्रक्चर भी सिक्स लेक्चर होंगे, कोई प्रैक्टिकल नहीं है इसमें, बीस नंबर का इसका थ्योरी थ्योरी का इंटरनल होगा, पचास नंबर का एक्सटर्नल, टोटल सेवेंटी मार्क्स का है। स्टील स्ट्रक्चर ड्राइंग भी अगेन स्टील स्ट्रक्चर ड्राइंग में चार लैब होंगी, प्रैक्टिकल्स होंगे, तो इसका बीस नंबर का प्रैक्टिकल होगा, इसमें थ्योरी का एग्ज़ाम नहीं होगा, तो केवल इंटरनल में आपको प्रैक्टिकल के मार्क्स मिलेंगे, लेकिन एक्सटर्नल इसका थ्योरी का होगा जो पचास नंबर का होगा, उसमें आपके पचास नंबर ये तो टोटल सेवेंटी मार्क्स का हो गया। Software application in civil engineering में बात करें तो आठ लेक्चर की लैब होगी, तो इसमें चालीस नंबर का इनमें प्रैक्टिकल का इंटरनल असेसमेंट होगा, और एक्सटर्नल में देखें तो साठ नंबर का इनका एक्सटर्नल प्रैक्टिकल होगा, टोटल ये सौ नंबर का होगा। अगर हम इलेक्टिव की बात करें तो इलेक्टिव सब्जेक्ट जो भी आप चूज करेंगे वो आपका बीस नंबर का उसमें थ्योरी होगा, प्रैक्टिकल इसमें नहीं है, और पचास नंबर का थ्योरी का एग्जाम टोटल सेवेंटी का होगा। प्रोजेक्ट वर्क की बात करें तो प्रोजेक्ट फोर्टी का इंटरनल असेसमेंट और सिक्सटी का एक्सटर्नल, टोटल हंड्रेड मार्क्स का होगा। स्टूडेंट सेंटर एक्टिविटीज तीस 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 नंबर की होगी, तो इसमें तीस, तो टोटल जो आपका बनता है इवेल्युएशन सिक्स सेमेस्टर का वो टू फिफ्टी मार्क्स का होगा। टू फिफ्टी मार्क्स इंटरनल असेसमेंट और फोर थर्टी एक्सटर्नल असेसमेंट, टोटल जो है सिक्स एटी में से आपको इवैल्यूएशन होगा। सिक्स सेमेस्टर के सिक्स पॉइंट सिक्स में जो एनवायरमेंटल के लिए है, सिक्स पॉइंट सिक्स हमने बताया था ईपीसी ब्रांच के लिए केवल ये सब्जेक्ट, ये केवल उन्हीं को पढ़ना है जो ईपीसी ब्रांच वाले हैं, और बीस नंबर का थ्योरी होगा इसका, पचास नंबर का एक्सटर्नल थ्योरी होगा, टोटल सेवेंटी का होगा। प्रोजेक्ट वर्क आपका सिक्स फोर्टी का और सिक्सटी का हंड्रेड का है। स्टूडेंट सेक्टर एक्टिविटी जो है वो थर्टी मार्क्स की है, तो ये आपका इस तरह से सिक्स सेमेस्टर हो जाता है। असेसमेंट ऑफ एससीए की बात करें कि स्टूडेंट सेंटर एक्टिविटीज के मार्क्स आपको कैसे मिलेंगे, तो उसके लिए कुछ गाइडलाइंस प्रोवाइड की गई हैं बोर्ड के द्वारा। It was discussed and decided that the maximum marks for SCA should be thirty as it involves at a lot of subjective in the evaluation. यानी इसका जो अधिकतम अंक है वो तीस नंबर होंगे और इसमें बहुत सारी एक्टिविटीज इन्वॉल्व हैं, एक सब्जेक्टिव मैटर है, तो इसमें क्या-क्या मार्क्स कैसे कैसे होंगे। तो सबसे पहले जो दस मार्क्स हैं, these ten marks for general behaviour and discipline के लिए हैं, जो कि head of the department in consultation with all the teachers and of the department, department जितनी भी फैकल्टीज हैं उनसे कंसल्ट करते हुए हेड ऑफ द डिपार्टमेंट के द्वारा डिसिप्लिन एंड बिहेवियर पे के आधार पे आपको ये दस में से नंबर मिलेंगे। पाँच number head of the department देंगे with the consultation of the teacher, जिसमें कि ये अटेंडेंस के मार्क्स हैं कि एक्टिविटीज के दौरान आपकी कैसी अटेंडेंस रही है। अगर डिफरेंट एक्टिविटीज में आपकी पचहत्तर से अस्सी परसेंट अटेंडेंस तो दो नंबर तक मिल सकते हैं, अस्सी से पिचासी तो चार नंबर, और अगर पिचासी से अबव है तो पांच नंबर।
इसी तरह से जो 15 मार्क्स हैं, 15 marks maximum for sports, NCC, cultural, co curricular, NSS activities, यानी 15 मार्क्स आपके स्पोर्ट्स और एनसीसी, एनएसएस की एक्टिविटीज के लिए हैं, जिसमें अगर आपने स्टेट या नेशनल लेवल पर पार्टिसिपेट किया है किसी भी इवेंट में तो 15 नंबर मिलेंगे। 10 नंबर है अगर पार्टिसिपेशन इन टू और ऑफ एबव एक्टिविटी, इन तो पर दो में से किसी भी दो एक्टिविटीज में अगर आपने पार्टिसिपेट किया है तो 10 नंबर मिलेंगे। और इंटर पॉलीटेक्निक लेवल पार्टिसिपेशन अगर आपने किया है डिफरेंट पॉलिटेक्निक लेवल पर तो वो आपके 5 नंबर का है। इस तरह से ये 30 नंबर का आपका assessment of student centred activities का है। सो ये this is the link for the complete syllabus. यहाँ आप देखें तो आपकी जो, अ, अ, कोड है इसका 322 से 323 है, और यहाँ यहाँ ये गलत कोड लिख गया है, ये 322 से 323 है Civil Engineering. अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो वहां पर आपको syllabus मिल जाएगा इसका। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो you will get the syllabus. Website पे आप पहुंच जाओगे बीटीई की पे, B T U P dot A C dot in में syllabus के अंदर आपको 322 देखिए सबसे पहले नंबर पे diploma course in civil engineering और दूसरा 323 पे diploma in civil engineering EPC। इन दोनों कोर्स यहाँ अवेलेबल हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका syllabus <coughs> ओपन हो जाएगा। इस syllabus में आप आसानी से आपके syllabus क्या रहेगा उस सब्जेक्ट का डिटेल में, जैसे विषय तो हमने आपको बता दिया, उस विषय के अंदर आपको क्या पढ़ना है वो आपको इस कंप्लीट syllabus के अंदर पता लग जाएगा। तो वो आप इजीली आप यहाँ से वो प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये लिंक है इसका B T U P dot A C dot in web app oblique syllabus dot A S P X question mark type is equal to 6। ये आप लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर देंगे। इसको क्लिक करते ही आप आसानी से syllabus पर पहुंच जाएंगे। Thank you, thank you very much, thanks for your patience. जो भी स्टूडेंट आज चैनल से पहली बार जुड़े हैं उनसे निवेदन है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बने बेल आइकन्स को क्लिक कर लीजिए। धन्यवाद।